हेलो फ्रेंट कैसे हैं आप लोग मैं आसा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे बिहार SAC के तरफ से बिहार SAC 10 प्लस टू इंटर लेवल बेकेंसी का फ्रेंट नोटिपिकेशन जारी कर दिया गया फ्रेंट इस वीडियो में लोग जानेंगे कि फॉर्म कब से कब तक अपिक पर और समझते हैं फॉर्म अपलाई डेट की बात कर दिए तो 27 तारिक नवा महीना दुज़ार्टेश से फॉर्म भराना स्टाट हो चुका है जो की 11 तारिक इगरवा महीना दुज़ार्टेश तक भरा जाएगा अप्लिकेशन फी की बात कर दिए तो जेनरल OBC EWS य जाएगा और जो बिहार के CST है फ्रेंट उन्हें 135 रुपया लेगा और जो महिला है बिहार के उन्हें भी 135 रुपया लेगा जो अधार स्टेश से फॉर्म अपलाई कीज़ेगा तो आप लोग को जैसे कि कोई OBC में CST में है तो आप लोग को OBC SEundos in country नहीं किया जाएखा आप लोग को जेनरल में डायेट डाल दिया जाएगा बिहार से हैं उन्हें समझें आगे चलते हैं देखे अपर आयू सीमा के बारें बताया गया जोड़ा जाएगा कम से कम उम्र फ्रेंड 18 सल होना चाहिए और अधिक से अधिक 37 वर्स होना चाहिए किसको पूरसो के लिए महिला की बात करें फ्रेंड 18 से 40 वर्स तक सभी एस्टेट की महिला फॉपलाई कर सकते हैं और फ्रेंड किसको किसको उम्र में छूट जाएगा BC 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 को BC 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 को दो बर्स का चुट जाएगा और ACSt को 5 सल का चुट जाएगा उम्र में और फ्रेंड जेंरल को तो कोई उम्र में छूट ही नहीं दिया जाता आगे चलते हैं फ्रेंड टोटल पोस्ट की बात करेंड फ्रेंड तो 12199 पत्पर वेकेंसी आया हुआ है और यहां पर देख निर्मान विभाग में अबर स्रेणी लिपिक के पत्पर टोटल 28 पोस्ट है समझे ना फिर माद निशेद उत्पाद वन निवंदन विभाग में अबर स्रेणी लिपिक 340 पोस्ट ग्री विभाग में अबर स्रेणी लिपिक 9 पोस्ट इसी तरह फ्रेंट कैक विभागों में वेकेंसी आया हुआ मैं दीरे-दीरे आप लोग को नीचे कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं कि कौन से विभाग में कितने पद पर वेकेंसी आया हुआ है मैं दीरे-दीरे करते जा रहा है प्रेंट टोटल आप लोग का पोस्ट जानी रहे हैं देखे स्वास्त विभाग में भी है फ्रेंट फाइल एरिया इस्पेक्टर के पद पर टोटल आप लोग को 79 पोस्ट है धीरे-दीरे हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंट आप लोग द्यान से देखते रहे हैं और जान लीजिए कि इसमें कौन-कौन से पद देखिए यहां पड़ी राजस विवेवम भूमी सुधार विभाग में भी राजस क्रमचारी का सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि मैं आप लोग को बढ़िया से अफडेट देता हूं को भी फेक नहीं देता हूं अप लोग को रियल नीज देता हूं और बढ़िया से बताता हूं अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और गौर्णमें जॉब से पडिट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तक एक जरूरी बात मैं तो आप smarkzip लेगा अधार काड लेगा आप लोग का मोबायल नंबर लेगा फोटो लेगा सिंगनेचर लेगा और आप लोग का इमिल आईडी लेगा और अप unpleasant आप अनिबास परमान पत्र लेगा औहरे के पास typing का सट्टफिकेट है यूँन हटे हिंग नहीं हो हुआ है वो दे सकता है और जिन के पास typing और computer का certificate नहीं है उstar और जरूरी नहीं है कि उनके पास रहना ही चाहिए जिनके पास है उद दीजिये जिनके पास नहीं है नुद्रे सकते हैं समुझे ने फ्रेंडंड लेकिन आप लोग के पास निबास पर्मानपत्र होना चाहिए दस्मा और ब्रामा का मार्क सिठ होना चाहिए अधार काड़ होना चाहिए निवास पर्मानपत्र होना चाहिए इमेल आइडी होना चाहिए मोबाइल नंबर होना चाहिए तब ही आप लोग एप को भर सकते हैं आप लोग के पास Foto होना चाहिए signature होना चाहिए तभी आप लोग वेजी सट्फिकेट ने तो भी आप लोग इस Form को भर सकते हैं। आप हम लोग कल के वीडियो लेक्चर में बीलेगे फ्रिन्ट तब तक के लिए बाबाइ आट